नमस्कार, Competition Community के इस फास्ट ट्रैक रिवीजन course में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है पुखराज गिरी और इस फास्ट ट्रैक रिवीजन course में मैं डील कर रहा हूं छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन सब्जेक्ट में। और एफटीआर के इस वीडियो में मैंने शुरुआत की है संभाग परिचय से, जिसमें सबसे पहले हम देखने वाले हैं किसको, तो सरगुजा संभाग से कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को। लेकिन प्रश्नों पे आने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम Competition Community के तरफ से करा रहे हैं हर एक रविवार को सुबह 11 बजे ऑनलाइन टेस्ट। और इस टेस्ट में शामिल होने के लिए आप सभी को क्या करना है, तो शुक्रवार की रात्रि तक हमारे वेबसाइट पर जाकर कर लेना है आप सभी को रजिस्टर, जिससे कि आप शामिल हो सके इस टेस्ट में। तो यह हो गई अनाउंसमेंट। अब शुरू कर देते हैं हम प्रश्नों को। तो यह रहा हमारा पहला प्रश्न। देखिए, पहले प्रश्न में है, प्रसिद्ध पंचायतन शैली में बने शिव मंदिर के अवशेष मिले हैं। ऑप्शंस है डीपाडीह से, फिर है महेशपुर से, उसके बाद है दमेरा से। चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई भी नहीं। देखिए, यह जो मैप हम देख पा रहे हैं यह किसका मैप है, तो सरगुजा संभाग का मैप है। यह है कोरिया जिला, यह है सूरजपुर जिला, यह बलरामपुर, यह सरगुजा जिला और यह जशपुर जिला। अब समझिए, जशपुर जिले में है बखोना चोटी और बखोना चोटी से एक नदी का उद्गम, नाम है क्या, तो नाम है नदी का कन्हार नदी। कौन सी नदी? कन्हार नदी। अब इस कन्हार नदी के तट पर इस बलरामपुर जिले में ध्यान रखना एक पुरातात्विक स्थल है जिसका क्या नाम है, तो नाम है डीपा। क्या नाम है पुरातात्विक स्थल का, तो नाम है डीपाडीह। किस नदी के तट पर है, तो ध्यान रखना कन्हार नदी के। कन्हार नदी के बारे में एक और बात बता दूं कि यह है छत्तीसगढ़ और यह है हमारा झारखंड। तो छत्तीसगढ़ और झारखंड राज्यों के बीच यह जो कन्हार नदी है यह बॉर्डर का निर्माण करती है। वापस आ जाते हैं बहरहाल डीपाडीह पर। तो डीपाडीह क्या है, तो एक बहुत फेमस पुरातात्विक स्थल है। पिछले वर्ष सीएमओ के पेपर में पूछा गया था डीपाडीह किस नदी के तट पर है, तो ध्यान रखना कन्हार नदी के। अब चूंकि पुरातात्विक स्थल है, मतलब यहां से कुछ ना कुछ चीजें मिली होंगी। तो यहां से दो बहुत फेमस चीजें मिली हैं। पहला है पंचायतन शैली में बना शिव मंदिर। कौन सा मंदिर? शिव मंदिर। अब यह पंचायतन शैली क्या है तो मैं आपको बता दूं, यह स्थापत्य कला की वह शैली है जिसमें एक के जगह पांच मंदिरों का निर्माण होता है। तो एक बीच में बड़ा मंदिर और चारों कोने में चार छोटे छोटे मंदिर हो गए। कुल कितने? तो एक दो तीन चार पांच, तो कहलाया पंचायतन शैली। तो पहला है पंचायतन शैली में बना शिव मंदिर, और दूसरा क्या है? तो ध्यान रखना, महिषासुर मर्दिनी की एक विशिष्ट मूर्ति की प्राप्ति हुई है इस डीपाडीह से। तो डीपाडीह से दो विशिष्ट चीजें, एक ध्यान रखना पंचायतन शैली में बना शिव मंदिर, और दूसरा है महिषासुर मर्दिनी की एक विशिष्ट मूर्ति, इसकी प्राप्त हुई है कहां से? तो डीपाडीह से। डीपाडीह कहां है? तो है बलरामपुर जिले में। किस नदी के तट पर है? तो कन्हार नदी के तट पर है। इतने सारे पॉइंट्स अगर आप याद रखेंगे तो इस एक प्रश्न से कम से कम चार से पांच प्रश्नों को आप बना सकेंगे। बहरहाल वापस आ जाते हैं प्रश्न पे। तो प्रश्न था, प्रसिद्ध पंचायतन शैली में बने शिव मंदिर के अवशेष कहां से मिले हैं? तो हमने देखा है डीपाडीह बलरामपुर जिले से मिले हैं अवशेष प्रसिद्ध पंचायतन शैली में बने शिव मंदिर के। तो यह जो ऑप्शन ए है यह सही ऑप्शन है पहले प्रश्न के लिए। आगे आपको बताऊं तो ध्यान रखना, महेशपुर की अगर आप बात करो तो महेशपुर कहां है? तो महेशपुर है सरगुजा जिले में। किस जिले में? सरगुजा जिले में। किस नदी के तट पर है? तो ध्यान रखना रिहंद नदी के तट पर है। और यहां पे कौन सी स्थापत्य को आपको देखने को मिलता है? तो ध्यान रखें यहां पर कुरिया झोर की स्थापत्य कला देखने को मिलती है। कुरिया झोर की एक ऐसी स्थापत्य कला है जिसमें एक बड़े मंदिर के स्थान पर बहुत से छोटे-छोटे मंदिरों का निर्माण किया जाता है। इसके बाद है दमेरा। दमेरा कहाँ है? तो ध्यान रखना जशपुर जिले में है दमेरा। और दमेरा में वैसे तो एक जल प्रपात है, इसके अलावा यहां पर फर्टिलिटी कल्ट के भी अवशेष प्राप्त हुए। तो हमने क्या देखा? डीपाडीह, हमने देखा महेशपुर, हमने देखा दमेरा, और इन सभी के बारे में देख लिया कुछ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। बहरहाल याद रखना क्वेश्चन वन का सही आंसर तो डीपाडीह है, क्योंकि पंचायतन शैली में बना हुआ शिव मंदिर कहां से मिला है? तो डीपाडीह से मिला है। तो यह हो गया हमारा पहला प्रश्न। अब आ जाते हैं अपने दूसरे प्रश्न पे। तो दूसरा प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में फर्टिलिटी कल्ट से संबंधित नवीनतम साक्ष्य कहां से मिले हैं? तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको, कि यह फर्टिलिटी कल्प क्या है, तो आज से कुछ लाखों साल पहले ऐसी मान्यता है कि जब मनुष्य ने इस प्रकृति में पहली बार फर्टिलाइजेशन की परिकल्पना की थी, उस समय को फर्टिलिटी कल्ट कहा गया है। और मैं आपको बता दूं कि जशपुर जिले के देश देखा और दमेरा ऐसे दो स्थान हैं जहां से इस फर्टिलिटी कल्ट से संबंधित साक्ष्य मिले। एक बात और बता दूं, यह इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है, सबसे पहले तो वर्ष 2020 में ही ये साक्ष्य मिले हैं तो करंट के दृष्टिकोण से। दूसरा ध्यान रखना इसलिए इंपॉर्टेंट क्योंकि फर्टिलिटी कल्ट से संबंधित साक्ष्य ऐसा पहली बार हुआ है जब भारत में कहीं से पाए गए हैं और कहां से मिले हैं, तो देश देखा और दमेरा कहां पे, तो यह दोनों है जशपुर जिले में। अगर जशपुर जिले का हम मैप देखें तो ध्यान रखना यहां पर एक नेशनल हाईवे है एन एच तिरालीस, जो कि पत्थलगांव, कुनकुरी, कांसाबेल और जशपुर नगर तहसीलों से होकर गुजरता है। अब इसी एन एच फोर्टी थ्री के उत्तर की ओर है यह दो जगह, नाम क्या है, तो एक है देश देखा और दूसरा है क्या, दमेरा। जब हम करंट की बात कर रहे हैं तो एक और बात बता दूं, इसी पत्थलगांव तहसील के नजदीक है टोंगरी पानी। इस टोंगरी पानी से भी क्या मिले हैं, तो वर्ष 2019 में टोंगरी पानी से मिले हैं कुछ शैल चित्र। तो शैल चित्र टोंगरी पानी और देश देखा दमेरा से फर्टिलिटी कल्ट आपको ध्यान रखना है। यह 2020 में बहुत लेटेस्ट है और इसकी प्राप्ति लगभग वर्ष 2019 में हुई है, यह थोड़ा पुराना हो चुका है। बट ध्यान रखना जशपुर में इस समय हमें बहुत सारी नई चीजें देखने को मिल रही हैं जो कि आपको पुस्तकों में नहीं मिलेंगी। तो यह आपके प्री के लिए भी इंपॉर्टेंट है और इन फैक्ट्स को आप मेंस के ऐसे वाले पोर्शन में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर छत्तीसगढ़ में पुरातात्विक स्थलों से संबंधित कोई ऐसे आ गया तब। तो वापस आ जाते हैं प्रश्न पे। तो मैंने क्या बताया, देश देखा दमेरा कहाँ है, तो जशपुर जिले में। तो जो सेकंड क्वेश्चन है उसका आंसर क्या होने वाला है, तो आंसर होगा ऑप्शन ए जशपुर। तो यह था हमारा दूसरा प्रश्न। अब आ जाते हैं अपने तीसरे प्रश्न पे। तो देखिए तीसरे प्रश्न पे क्या करना है, तो हमें सही मिलान करना है जहां पर नदियां हैं और जलप्रपात हैं। तो देखिए आप, जलप्रपातों में है अमृतधारा, रामदाह, गुल्लू और कुंदरू घाघ। नदियों में क्या है? तो बनास है, हसदेव है, पिंगला है और इब है। अब समझिए, अगर मैं नदियों की बात करूं तो आप सभी जानते हैं बनास नदी पर कोरिया जिले में एक जलप्रपात है और उस जलप्रपात का क्या नाम है? तो नाम है रामदाह जलप्रपात। वहीं हसदेव नदी पर फिर से कोरिया जिले में दो जलप्रपात, एक का नाम है तो एक है अमृत धारा और दूसरे का क्या नाम है? तो नाम है गौर घाट। बात करूं इब नदी की तो इब नदी पर जशपुर जिले में दो जलप्रपात, एक का क्या नाम है तो गुल्लू और दूसरे का क्या नाम है तो छुरी। इसके अलावा इस पिंगला नदी पर एक जलप्रपात, क्या नाम है? कुंदरू घाघ जलप्रपात। अब देखिए, अमृत धारा का मिलान किससे हो सकता है? तो हमने देखा अमृत धारा हसदेव नदी पर है तो मिलान होगा हसदेव से। रामदा हमने देखा है बनास नदी पर है तो मिलान होगा बनास से। गुल्लू हमने देखा इब नदी पर और कुंदरू घाघ देखा पिंगला नदी पर। पेयरिंग कर दें तो क्या हुआ? ए टू, उसके बाद है क्या बी वन, उसके बाद है सी फोर और D three. A two, B one, C four और डी थ्री। अगर ऑप्शंस को देखें तो ऑप्शन सी में दिया है A two, B one, C four और डी थ्री, और इसीलिए इस तीसरे प्रश्न का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन सी। तो यह रहा हमारा तीसरा प्रश्न। अब आ जाते हैं अपने चौथे प्रश्न पे। अब चौथे प्रश्न पे देखिए, लिखा है निम्नलिखित में से कौन सी नदी छत्तीसगढ़ झारखंड के बीच अंतरराज्यीय सीमा बनाती है? तो जब मैं पहला क्वेश्चन बता रहा था आपको तो मैंने कन्हार नदी के बारे में बताया था और उसी समय बताया था मैंने कि कन्हार नदी जो है वही नदी छत्तीसगढ़ और झारखंड राज्यों के बीच अंतरराज्यीय सीमा का निर्माण करती है। और कन्हार नदी दिया है किसमें? तो ऑप्शन सी में। तो इसलिए सही आंसर क्या होना चाहिए? तो होना चाहिए ऑप्शन सी इस चौथे प्रश्न के लिए। बहरहाल इन सभी नदियों को एक बार प्लॉट करके मैप पर हम जरूर देख लेते हैं। एक है हसदेव, दूसरा रिहंद, तीसरा कन्हार है, चौथी नदी है कौन सी? इब नदी। अब हसदेव नदी की बात करूं तो उद्गम क्या है? तो है कैमूर चोटी। कहां पर? तो कैमूर चोटी है हमारे कोरिया जिले में। नदी कौन सी है ये? हसदेव।
रिहंद की बात करूं तो उद्गम क्या है? तो मतिरिंगा। कहां पर है? तो सरगुजा में। उसके बाद उत्तर की ओर बहती हुई आ जाती है कहां? तो सूरजपुर में। इसके बाद सूरजपुर जिले से छत्तीसगढ़ को छोड़ती हुई यह छत्तीसगढ़ राज्य से बाहर निकल जाती है। इसके बाद तीसरी नदी कौन सी है? कन्हार। तो मैंने बताया बखोना चोटी से इसका उद्गम कहां पर? तो जशपुर जिले में। आई कहां? तो पहले बलरामपुर, उसके बाद ये बॉर्डर बना ली किसके साथ? तो बना ली छत्तीसगढ़ और झारखंड के साथ। इब नदी खुर्जा पर्वत से उद्गम दक्षिण की ओर बहती है और क्या करती है? छत्तीसगढ़ को छोड़कर निकल जाती है बाहर। तो यह नदियां हैं हसदेव, रिहंद, यह कन्हार और यह है इब नदी। अब आप देखिए छत्तीसगढ़ और झारखंड का बॉर्डर। तो अगर छत्तीसगढ़ के अंतरराज्यीय सीमाओं की बात करें तो उत्तर की ओर क्या है? तो यूपी है। उसके बाद क्या था? तो मैंने आपको बताया था झारखंड और उसके बाद उड़ीसा। अब देखिए छत्तीसगढ़ और झारखंड का बॉर्डर कौन सी नदी बना रही है? तो कन्हार नदी बना रही है। यही मैंने आपको बताया था पहले प्रश्न में। अब आ जाएं वापस, तो हमने क्या ऑप्शन लिया है? ऑप्शन सी लिया है, कन्हार। तो सही है कि नहीं? ऑप्शन सी बिल्कुल सही है चौथे प्रश्न के लिए। आ जाते हैं अपने कौन से प्रश्न पे? तो पांचवें प्रश्न पे। अब देखिए पांचवा प्रश्न क्या है? तो यहां पर मिलान करना है जिसमें एक ओर तो नदियां हैं और उसके दूसरी ओर है पुरातात्विक स्थल जो कि इन नदियों के किनारे बसे हुए हैं। अब देखिए यह थी कन्हार नदी। इस कन्हार नदी के तट पर मैं आपको बता ही चुका हूं डीपा डी। इसके बाद ध्यान रखना इस रिहंद नदी के तट पर इस सरगुजा जिले में एक पुरातात्विक स्थल, क्या नाम है? तो नाम है महेशपुर। और ध्यान रखना इस हसदेव नदी के तट पर इस कोरिया जिले में एक पुरातात्विक स्थल, नाम है क्या? तो नाम है छिप छिपी। क्या नाम है? छिपछिपी। तो अगर मिलान करें तो हसदेव के तट पर हमने देखा छिपछिपी को, रिहंद के तट पर महेशपुर को और कन्हार के तट पर डीपाडीह को। पेयरिंग करो तो क्या आ जाएगा? ए वन, फिर हुआ बी टू और फिर हुआ क्या? तो C three. A one B two C three. दिया किसमें है? तो ऑप्शन ए में दिया है, देखिए A one B two C three, और इसीलिए ऑप्शन ए जो है यह सही ऑप्शन है इस पांचवें प्रश्न के लिए। पांचवें के बाद हम आ जाते हैं अपने छठे प्रश्न पे। अब देखिए छठे प्रश्न क्या दिया है? तो छत्तीसगढ़ में तमोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य जो है वह सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है यह छत्तीसगढ़ के सरगुजा जिले में स्थित है। तीसरा स्टेटमेंट कहता है इसकी स्थापना 1976 में हुई। चौथा स्टेटमेंट कहता है इसका क्षेत्रफल 802 वर्ग किलोमीटर है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं तमोर पिंगला जो है वन्यजीव अभ्यारण्य, इसका क्षेत्रफल कितना है? तो 608 वर्ग किलोमीटर।
क्षेत्रफल के आधार पर यह छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो सूरजपुर जिले में स्थित है। स्थापना किस वर्ष? तो वर्ष 1978 में हुई है इसकी स्थापना। अब एक एक करके ऑप्शंस को देखते हैं। क्या यह छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है? तो मैंने बताया 608 वर्ग किलोमीटर के साथ छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है, इसलिए पहला स्टेटमेंट सही। दूसरा स्टेटमेंट, यह छत्तीसगढ़ के सरगुजा जिले में स्थित है, तो मैंने तो सूरजपुर बताया है, इसका मतलब यह स्टेटमेंट गलत हो गया। तीसरा स्टेटमेंट, इसकी स्थापना 1976 में हुई, मैंने बताया 78 में हुई है, 76 में नहीं, इसलिए यह भी गलत। वर्ष 1976 में किस वन्यजीव अभ्यारण्य की स्थापना हुई छत्तीसगढ़ में? तो ध्यान रखना बारनवापारा की हुई थी। बहरहाल चौथे स्टेटमेंट पे आते हैं, लिखा है इसका क्षेत्रफल 802 है, मैंने बताया कितना है 608, इसलिए यह स्टेटमेंट भी हो गया गलत। हमें क्या बताना था, कौन सा कथन सत्य है? तो सत्य कथन है स्टेटमेंट नंबर वन, जो कि दिया है ऑप्शन सी में, और इसीलिए ऑप्शन सी जो है यह सही ऑप्शन है इस छठे प्रश्न के लिए। अब हम आ जाते हैं अपने सातवें प्रश्न पे। निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति मुख्यतः सरगुजा संभाग में निवास करती है? ऑप्शंस क्या है? कोल, उरांव, कमार, गदबा और दोरला। देखिए इस प्रश्न को हम सॉल्व करते हैं मैप के माध्यम से। अगर कोल जनजाति की बात करूं तो प्रमुख रूप से कोल जनजाति जो है वह इस कोरिया जिले में देखने को मिल जाती है। उरांव जनजाति की बात करूं तो प्रमुख रूप से यह जो जनजाति है उरांव जनजाति, यह जशपुर जिले में देखने को मिलती है। इसके अलावा आंशिक रूप से सरगुजा जिले में और बलरामपुर जिले में भी देखने को मिल जाती है। कमार जनजाति की अगर मैं बात कर दूं तो कमार जनजाति कहां कहां देखने को मिलने वाली है? तो यह मिलती है रायपुर संभाग के गरियाबंद और धमतरी जिले में। दोरला की मैं बात करूं तो दोरला जनजाति जो है बस्तर संभाग के सुकमा जिले में प्रमुख रूप से देखने को मिलती है और गदबा जनजाति जो है यह प्रमुख रूप से इस बस्तर संभाग के बीजापुर जिले में देखने को मिलती है। तो गदबा दोरला बस्तर संभाग, कमार रायपुर संभाग, कोल और उरांव हमारे सरगुजा संभाग में देखने को मिलते हैं। वापस प्रश्न पे आए तो हमने क्या देखा, कोल और उरांव दो ऐसी जनजातियां हैं जो कि हमें कहां देखने को मिलती है, तो मुख्यतः सरगुजा संभाग में। मतलब सही आंसर क्या आना चाहिए, तो आना चाहिए ए और बी। किसमें दिया है, तो देखिए ऑप्शन बी में ए और बी दिया है, इसलिए यह जो ऑप्शन बी है यह सही उत्तर है अपने सातवें प्रश्न के लिए। सातवें के बाद हम आ जाते हैं अपने आठवें प्रश्न पे। आठवें प्रश्न पर देखिए क्या करना है, तो फिर से सही मिलान करना है।
एक और जिले हैं, दूसरे और मंदिर। जिले में है सूरजपुर, सरगुजा और कोरिया। मंदिरों में है क्या? तो महामाया देवी, फिर है सरासोर और उसके बाद है छिपछिपी देवी मंदिर। देखिए मैं आपको बता दूं, सूरजपुर जिले में एक नदी है जिसका नाम है महान नदी। किसकी सहायक है? तो रिहंद नदी की। अगर मैप में देखें तो मैंने बताया था यह रिहंद नदी। अब इस रिहंद की एक सहायक है क्या? तो नाम है महान, यह रिहंद नदी। अब रिहंद की सहायक महान नदी, तो महान नदी के तट पर ही है क्या? तो है सरासोर। और इस सरासोर में क्या है? तो राम लक्ष्मण सीता मंदिर। तो सूरजपुर सरासोर को हम मिलान कर सकते हैं। सरगुजा, तो सरगुजा में मैं आपको बता दूं एक शहर है अंबिकापुर, जहां पर है महामाया देवी मंदिर, बहुत फेमस है। वैसे तो महामाया देवी मंदिर और भी बहुत सारी जगहों पर है, लेकिन हम ऑप्शंस के हिसाब से मिलान कर रहे हैं। और मैं आपको बता दूं कोरिया जिले में है फेमस छिपछिपी देवी मंदिर। वर्ष 2016 के हैंडलूम के पेपर में इस छिपछिपी देवी मंदिर को पूछा गया था कि छत्तीसगढ़ के किस जिले में है, तो ध्यान रखना है कोरिया जिले में। अब पेयरिंग करो तो क्या आ जाएगा? आ जाएगा ए टू के बाद है क्या? तो बी थ्री और उसके बाद है सी वन। ऑप्शंस में देखिए तो ऑप्शंस में इस ऑप्शन बी में दिया है ए टू, बी थ्री और सी वन। तो इस आठवें प्रश्न का सही उत्तर क्या होने वाला है? तो होने वाला है option B A two B three C one. तो यह हो गया हमारा आठवां प्रश्न। इसके बाद हम आ जाते हैं अपने नौवें प्रश्न पे। अब इसमें हमें बताना है कौन सा कथन जो है वह गलत है। तो देखिए सबसे पहला कथन है हसदेव नदी बखोना चोटी से निकलती है। तो इस वीडियो में हम कम से कम दो तीन बार डिस्कस कर चुके हैं कि हसदेव नदी जो है उसका उद्गम क्या है, तो उसका उद्गम है कैमूर चोटी, ना कि बखोना चोटी, इसलिए यह स्टेटमेंट गलत है। दूसरा स्टेटमेंट अमृत धारा जलप्रपात हसदेव नदी पर है, यह भी देख चुके हैं, बिल्कुल सही है। तीसरा स्टेटमेंट रिहंद नदी का उद्गम मतरिंगा से है, यह भी बता चुका हूं आपको कि सरगुजा जिले के मतरिंगा से है रिहंद नदी का उद्गम। चौथा स्टेटमेंट है महेशपुर रिहंद नदी के तट पर है, तो यह भी देख चुके हैं कि महेशपुर जो है वह रिहंद नदी के तट पर स्थित है। तो हमें क्या बताना है कौन सा कथन गलत है? तो देखिए सिर्फ जो पहला कथन है वही गलत है, और पहला कथन बस दिया है ऑप्शन सी में, इसीलिए ऑप्शन सी जो है वह है इस नौवें प्रश्न का सही उत्तर। तो यह हो गया हमारा नौवां प्रश्न। अब आ जाते हैं हम अपने दसवें और आखिरी प्रश्न पे। तो मुसलमानों का प्रसिद्ध तीर्थस्थल तकिया छत्तीसगढ़ के किस जिले में स्थित है? तो देखिए सरगुजा संभाग में यह है सरगुजा जिला, और सरगुजा जिले में यह है जिला मुख्यालय अंबिकापुर।
और इसी अंबिकापुर के नजदीक है एक जगह, नाम है क्या? तो नाम है तकिया। और इस तकिया में दरगाह है बाबा मुराद शाह की। किसकी दरगाह है? बाबा मुराद शाह की। तो वापस प्रश्न पर आए तो हमने क्या देखा, तकिया जो है छत्तीसगढ़ के किस जिले में है? तो हमने देखा यह जो है सरगुजा जिले में है छत्तीसगढ़ के। अब देखिए ऑप्शंस में क्या-क्या दिया है, कोरिया, सूरजपुर, बलरामपुर और इनमें से कोई भी नहीं। तो क्या कोरिया में है? नहीं। सूरजपुर में है? नहीं। क्या बलरामपुर में है? नहीं। तो बचा क्या? इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन क्या होने वाला है? तो होगा डी, इनमें से कोई नहीं इस दसवें प्रश्न। तो यह थे दस कुछ अच्छे और कंसेप्चुअल प्रश्न सिर्फ और सिर्फ सरगुजा संभाग से। मेरी मुलाकात होगी आप सभी से मेरे आने वाले वीडियोस में, जिसमें मैं प्रश्न उठाने वाला हूं बिलासपुर संभाग से। तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और आप सभी से मुलाकात होगी मेरे आने वाले वीडियोस में। तब तक के लिए thank you and take care.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के YouTube चैनल को Subscribe कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।